नमस्कार दोस्तों सेमसन ये लिडी टीवी सेमसन है तो इसमें कुछ न कुछ नया होता ही है इसमें जो आयर सिंसर है इस स्मॉल प्लास्टिक बॉक्स में जो लगा हुआ है और बैक कवर से अटेच है देखने में ये आसाने पर इसे निकालना काफी हार्ड है हम इस वीडियो में देखेंगे कि हम इसे कितने आसानी के साथ में निकाल सकते हैं और निकालने की क्या ट्रिक है एक बार यह ट्रिक मालूम पड़ गई तो इसके बाद में इसे निकालना काफी आसान है जैसा कि आप देख सकते हैं रेड लाइट ब्लिंक हो रही है अब हमने टीवी उल्टा कर लिया है और आप देख सकते हैं इसी स्मॉल बॉक्स में आयर सेंसर लगा हुआ है बैक कवर के बैक सैड में और यह टीवी का मॉडल नंबर है जो इंपोर्टेट पीस है मेडिन मलिसिया टीवी रिपेरिंग करने के लिए जरूरी है कि हम आयर सेंसर निकाले और निकालने के लिए जरूरी है कि उसे निकालने के ट्रिक मालूम हो एक बार आपको ट्रिक मालूम पड़ गई तो यह काफी आसान हो जाता है जिसे मालूम है उसके लिए काफी आसान है हम इस वीडियो में देखेंगे कि हम इसे किस तरह से आसानी से निकाल सकते हैं अब हम tv खौल लेंगे और इन्लाज च्टेप करके देखेंगे जिसमें किसे निकालना हो तो आसानी के साफ harmony उसे निकाल सकें। अब हम बैट को निकाल लेंगे बैक्ट को और हमने निकाल लिया है जैसा कि आप देख सकते हैं आयर सिंसर की वायर है अब हम यह कनेक्टर निकाल देंगे और इसका क्लोज अब में व्यू आपको दिखाएंगे अब हमने कनेक्टर निकाल लिया है अइर सिंसर का और एक चोटे से प्लस्टिक बॉक्स में लगा हुआ है बैक कवर में देखने में काफी आसान है पर निकलना इसे उतना ही हार्ड है जब तक आपको नहीं पता है कि इसमें लॉक कहां से किस तरह उपन करें तो आप इसे आसानी के साथ नहीं निकाल सकते और जरासी गलती में आपकी साइड का लॉक एदी डेमेज हो गया तो फिर बॉडि में टेकनिक बताएंगे इसके नीचे लॉक है यहीं से हमें थोड़ा उपर करना है और पर नीचे से हमें खीचना है यह क्लोज अप में आपको दिखा दें लेफ राइट साइड में यह देखें आप डाउन यहीं पर लॉक है इसका लेफ साइड में यहां से हमें थोड़ा निकल आया है चारू तरफ से आप देख सकते हैं यह लॉक है यह उच्छे टेक्निक का कमाल है जो प्लाश्टिक बॉक में इस तरह से फिट किया है कि आसानी के साथ में निकालना आसान नहीं है यह लॉक है फिर से हम दिखा रहे है चोटे से प्लास्टिक बॉक में फिट किया हुआ है अब हम इसे कैसे fit करेंगे इसका भी practical करके देखेंगे जैसे हमने निकाला वैसे हम इसमें इंसर्ट करेंगे यह लॉक है और लेप और राइट साइड में नॉच में प्रोपरली इसे इंसर्ट करेंगे वायर हमने डाल लिये और लेप साइड में राइट साइड में अब देख सकते हैं यह लेप यह राइट यह नॉच खाचे में जाना चाहिए और इसके बाद में हलका सा पूस करना है पूस करने के बाद में लॉक अंदर चला जाता है और यह यहां पर लॉक हो जाता है अब यह अब डाउन में प्र पर्फेक्ट लिए फिट हो सुका है, आप डाउन, थैंक्स पर वाचिंग और मोटिवेशन, एक लाइक आऊच्छे करें, धन्यवाद.